डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with dular में। तो बच्चों, हमारे पास Class 8 का एक्सरसाइज 9.1 का क्वेश्चन नंबर 7 है हमारे पास। इसमें क्या कह रहा है क्वेश्चन को हम ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। The floor of a building consist of 3000 tiles which are rhombus shaped and each of its diagonals are 45 centimetre and 30 centimetre in length. यहाँ कह रहा है कि एक बिल्डिंग है और उसका फ्लोर जो है, उसके फ्लोर में 3000 टाइल्स लगा हुआ है और सभी टाइल्स जो है वो रेम्बस शेप में है और एक टाइल का डायगोनल जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है 45 सेंटीमीटर और एक 30 सेंटीमीटर दिया हुआ है, उसका लेंथ है, ठीक है। Find the total cost of polishing the floor if the cost per metre square is rupees four. यहाँ पे कह रहा है कि वो जो फ्लोर है उसको पॉलिशिंग करना है, पॉलिशिंग करना है और पॉलिशिंग के दौरान उसको पर मीटर जो है 4 रुपया खर्चा हो रहा है। तो फिर यहाँ पे 4 रुपये खर्चा हो रहा है पर मीटर, तो टोटल जो उसका एरिया जो होगा उसका क्या खर्च पड़ेगा। चलिए यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं। हमारे पास ये क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे सोल्यूशन सबसे पहले हम ले लेते हैं number of total tiles. Number of total tiles कितना दिया हुआ है, जितना दिया हुआ है उतना हम लिख लेते हैं, 3000 दिया हुआ है, तो यहाँ पे हम 3000 लिख देते हैं। ये हो गया। डायगोनल्स ऑफ ईच टाइल, प्रत्येक टाइल का डायगोनल जो है वो दिया हुआ है 45 एंड 30, 45 एंड 30 सेंटीमीटर, ये हमारे पास दिया हुआ है 45 सेंटीमीटर एंड 30 सेंटीमीटर। उसके बाद area of one tile, one tile area का, अ, एक टाइल का एरिया निकालेंगे, उसके बाद 3000 टाइल को उससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो बिल्डिंग का जो फ्लोर है उसका हमें एरिया पता चल जाएगा, एरिया ऑफ वन टाइल। तो ये रेम्बस शेप में है, ठीक है, ये रेम्बस शेप में है तो रेम्बस का ही फॉर्मूला लगेगा, one by two D one और डी टू, यहाँ पे बीच में बिंदु दे सकते हैं, नहीं भी देने से कोई दिक्कत नहीं है। इक्वल टू वन बाई टू हो गया और डी वन हमारे पास है 45 ले लेते हैं और एक दूसरा है 30, तो ये किससे कटेगा, टू थर्टी कट जाएगा 2 से 15 बार में। अब हमारे पास क्या बची है, हमारे पास बच गया 45 मल्टीप्लाई 15, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे जो आएगा वो एक टाइल का एरिया होगा। 45 हो गया और 15 हो गया, यहाँ पे फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव हो गया और टू बच गया, फाइव फोर जा ट्वेंटी और टू ट्वेंटी टू, और यहाँ वन बार में होगा तो फोर्टी फाइव ही होगा। फाइव सेवन और सिक्स, सिक्स सेवेंटी फाइव हो रहा है। चलिए हम इसको मिटा देते हैं, रफ को मिटा देते हैं। अब यहाँ पे सिक्स सेवेंटी फाइव आया तो इसका एरिया आ गया, ठीक है, एक टाइल का एरिया आ गया सिक्स सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर दिया हुआ है, सेंटीमीटर स्क्वायर ये हो गया। अब हमें क्या करना है, अब हमें एरिया ऑफ फ्लोर, ठीक है, उसको निकालना है। उसको निकालने के लिए देखिए आप नोट डाउन करते जाएंगे और पेज को हम ऊपर कर लेते हैं। एरिया ऑफ फ्लोर हमें निकालना है, इसको हम लिख लेते हैं एरिया ऑफ बिल्डिंग फ्लोर लिख सकते हैं या फ्लोर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फ्लोर इक्वल टू, देखिए एरिया ऑफ फ्लोर निकालने के लिए हमें वो कौन सा शेप का एरिया है वो कोई अता पता नहीं है। हमें थ्री थाउजेंड टाइल्स लगे हुए हैं और एक टाइल्स का एरिया जो है वो सिक्स कितना हो गया, six seventy five into seventy five into three thousand tiles है, तो इसको हम थ्री थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे, जो आएगा तो उस एरिया का, अ, वो फ्लोर का एरिया आ जाएगा। तो इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स सेवेंटी फाइव को थ्री थाउजेंड से मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, हम सिर्फ थ्री से मल्टीप्लाई कर लेंगे। फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो गया, वन बच गया, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और वन ट्वेंटी टू, टू बच गया, सिक्स थ्री जा एटीन और टू ट्वेंटी हो गया। ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव पे तीन जीरो लगा देंगे, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव पे तीन जीरो है तो तीन जीरो लगा देंगे और इस centimetre square area of floor, floor का जो एरिया है वो इतना आ गया, ठीक है। अब जो है कॉस्ट, उसमें पॉलिशिंग कॉस्ट जो दिया हुआ है वहाँ पे वो मीटर स्क्वायर में दिया हुआ है। इसका मतलब है कि इसे हमें सेंटीमीटर स्क्वायर में जो एरिया आया हुआ है उसको मीटर स्क्वायर में हमें कन्वर्ट करना होगा। तो यहाँ पे लिख लेते हैं कन्वर्ट इनटू मीटर स्क्वायर। जैसे कि हम लोग जानते हैं वन मीटर इक्वल टू हो गया हंड्रेड सेंटीमीटर सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हमें सेंटीमीटर से मीटर में जाना है, तो one centimetre equal to one by hundred metre, इतने मीटर हो जाएगा। और अब जो है हमें स्क्वायर में इसको लेने के लिए वन सेंटीमीटर स्क्वायर, इसको स्क्वायर में कन्वर्ट करने के लिए क्या होता है, स्क्वायर में क्या होता है, ये पावर टू हो जाता है, तो ये जो है लिखा हुआ वो दो बार हो जाएगा, मल्टीप्लाई वन बाय हंड्रेड, मीटर स्क्वायर हो जाएगा इस तरह से। अब आगे लेते हैं, हमारे पास क्या है, हमारे पास वन सेंटीमीटर के जगह पे हमारे पास है ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव पे तीन जीरो है और ये हो गया सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको मीटर में कन्वर्ट करने के लिए ठीक इसी नंबर को ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव पे ट्रिपल जीरो बाय हंड्रेड एक बार और ये दूसरा बार, तो ये दो जीरो यहाँ काट देते, एक यहाँ काट देते, एक यहाँ और एक यहाँ जीरो कट गया कंप्लीटली। अब जो है हमारे पास बचा हुआ नीचे में टेन और ऊपर में ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव, तो टेन का मतलब वन जीरो, तो वन के बाद फाइव के बाद जो है इधर पॉइंट लगा देंगे फाइव से, यहाँ पे टू हंड्रेड टू हो जाएगा पॉइंट फाइव। ये जो है फ्लोर का एरिया है और ये मीटर स्क्वायर में, मीटर स्क्वायर। अब हम इसका कॉस्ट आसानी से निकाल सकते हैं। यहाँ पे हम लिख लेते हैं C O S T cost equal to कितना हो गया रुपीज़ फोर। तो फिर यहाँ पे हमारे पास है two hundred two point five metre square. Floor polishing cost equal to क्या हो जाएगा फोर मल्टीप्लाई टू हंड्रेड टू पॉइंट फाइव। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा, जो आएगा वो रुपीज़ हो जाएगा। इसको मल्टीप्लाई करने से हमारे पास आ जाएगा एट हंड्रेड टेन और यही इसका आंसर हो जाएगा। मतलब एट एट हंड्रेड टेन जो है वो पॉलिशिंग, टोटल पॉलिशिंग कॉस्ट जो है फ्लोर का ये आ जाएगा। कंप्लीट हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन।